नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका EXAM के यूट्यूब चैनल पर। जी हां दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं ssc gd कांस्टेबल भर्ती 2021 के एग्जाम के बाद फिजिकल में दोस्तों कितने अभ्यर्थी एक सीट पर रहने वाला है, यानी दोस्तों कितना कंपटीशन आपको फिजिकल में देखने को मिलेगा। इसके साथ ही फिजिकल के बाद दोस्तों मेडिकल, साथ ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कितना कंपटीशन है आपको ssc gd भर्ती में एक सीट पर देखने को मिलने वाला है। इसी के साथ दोस्तों कितने नंबर आपके अभी हैं, तो दोस्तों आज से ही आप फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। यानी इस वीडियो में हम आपको एवरेज cut off साथ ही safe score भी बताने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल रहने वाला है और दोस्तों सारी जानकारी हम आपको ऑफिशियली देने वाले हैं। तो ये वीडियो को दोस्तों आप अंत तक जरूर देखिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक कर दें और अभी तक दोस्तों आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो पास में बेल आइकन है उसको प्रेस कीजिए और ऑल नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर लीजिए, ताकि दोस्तों ssc gd कांस्टेबल भर्ती 2021 से संबंधित हर लेटेस्ट जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। वही दोस्तों कमेंट करके आप जरूर बताएगा कि आपने एग्जाम में कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, इसके अलावा आपके कितने क्वेश्चन सही हो सकते हैं, कौन सी कैटेगरी साथ ही कौन से राज्य के आप रहने वाले हैं, कमेंट करके दोस्तों जरूर बताएगा। वही दोस्तों सभी राज्यों और सभी कैटेगरी की आप मेल और फीमेल की cut off देखना चाहते हैं तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने हमारी वेबसाइट का लिंक दे दिया है, उसका विजिट करके दोस्तों सभी राज्यों की मेल और फीमेल की cut off आप अभी देख सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए हमने ऑफिशियली नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है, एक एक करके आपको कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा। दोस्तों जो भी एनसीसी के अभ्यर्थी हैं उनके लगातार कमेंट आते रहते हैं कि सर जो हमारे एनसीसी के मार्क्स होंगे, यानी अलग-अलग सर्टिफिकेट के आपके अलग-अलग मार्क्स होते हैं, जैसे कि आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो आपको 5 नंबर मिलने वाले हैं, साथ ही बी सर्टिफिकेट के आपको है यहाँ 3 नंबर और ए सर्टिफिकेट आपको 2 नंबर मिलते हैं। तो वो नंबर आपके कब जुड़ेंगे यानी कब काउंट होने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ साफ-साफ चीज़ें लिखी गई है कि जो भी दोस्तों आपका फाइनल स्कोर होगा, यानी अभी जो आपका स्कोर होने वाला है एग्जाम का जब रिजल्ट आएगा तब आपके वो मार्क्स नहीं जुड़ेंगे। जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस टाइम फाइनल जो आपकी मेरिट लिस्ट बनने वाली है उसी में दोस्तों आपके ये जो एनसीसी के मार्क्स हैं वो जुड़ने वाले हैं। अब दोस्तों बात करें तो फिजिकल में कितने कैंडिडेट को क्वालिफाई किया जाएगा, यानी फिजिकल में एक सीट पर, जी हां दोस्तों एक सीट पर कितना कंपटीशन रहने वाला है। तो दोस्तों बात करें तो एक सीट पर 12 अभ्यर्थियों का आपका कंपटीशन रहने वाला है, यानी अगर आपके राज्य में यहाँ 100 सीट है, जी हां दोस्तों अगर आपके राज्य में 100 सीट है सभी कैटेगरी की, तो यहाँ 1200 अभ्यर्थियों को फिजिकल के लिए क्वालिफाई किया जाएगा।
वही आपकी कैटेगरी में 10 सीट है तो आपकी कैटेगरी में 120 अभ्यर्थियों को फिजिकल में क्वालिफाई किया जाएगा। यानी कुल मिला के कहें तो फिजिकल में आपको 12 अभ्यर्थियों के साथ है वो फिजिकल करना है एक सीट में आपको नौकरी पाने के लिए। क्योंकि दोस्तों अगर बात करें तो आपकी cut off है वो ज़्यादा नहीं रहेगी, फिजिकल के लिए ज़्यादा नहीं रहेगी, final cut off आपकी ज़्यादा रह सकती है। क्योंकि दोस्तों अगर मेल की बात करें तो मेल अभ्यर्थी है वो फिजिकल काफ़ी ज़्यादा उनका पास करने का रेशियो रहता है, यानी 100 में से अगर बात करें तो 70 के लगभग 60 के लगभग अभ्यर्थी है वो फिजिकल क्वालिफाई कर जाते हैं, परंतु फीमेल का रेशियो आपका काफ़ी कम रहता है, तो उनकी जो आपकी फिजिकल की cut off रहती है, इसके अलावा दोस्तों आपकी जो final cut off रहती है उसमें ज़्यादा फर्क आपको देखने को नहीं मिलता है। अगर बात करें तो फीमेल की अगर 12 अभ्यर्थियों को फिजिकल के लिए बुलाया जाता है तो उसमें से 4 से 5 अभ्यर्थी मुश्किल से है फिजिकल क्वालिफाई कर पाती है, और कई राज्यों में तो ये भी रेशियो आपका कम रहता है। अब दोस्तों फिजिकल के बाद है आपके कितने कैंडिडेट को है यहाँ आपका जो भी मेडिकल एग्जामिनेशन, साथ ही आपका अगर बात करें तो यहाँ जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है फाइनल मेरिट लिस्ट के लिए कितने अभ्यर्थियों को क्वालिफाई किया जाएगा। अगर दोस्तों फाइनल मेरिट लिस्ट की बात करें तो तीन गुना अभ्यर्थियों को फाइनल मेरिट लिस्ट में आपका भाग लिया जाता है। यानी अगर बात करें तो आपकी सौ वैकेंसी है तो उसमें से तीन गुना यानी तीन सौ अभ्यर्थियों को दोस्तों फाइनल मेरिट लिस्ट में अप्रोक्सीमेटली है वो जगह मिलती है, और उसमें से तीन में से लगभग आपको एक अभ्यर्थी को नौकरी मिलती है, और फीमेल का रेशियो ये भी आपका काफी कम आपको देखने को मिलता है। अब दोस्तों बात करें तो आपका इस बार का एक्सपेक्टेड safe score क्या रह सकता है, क्योंकि अप्रोक्सीमेटली आपका पेपर है वो खत्म हो चुका है और सभी ने अपने पेपर दे भी दिया होगा। तो दोस्तों अभी बात करें तो आपकी अगर मेल की बात कर लेते हैं, सबसे पहले मेल की बात करें तो मेल में अगर मैक्सिमम हम बात करें कि आपका safe score क्या रहेगा, तो अगर आपके यहाँ साठ से पैंसठ क्वेश्चन मैक्सिमम उत्तर भारत के राज्यों की हम बात कर रहे हैं, अगर साठ से पैंसठ आपके जनरल में क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं, अगर नेगेटिव निकाल के इसमें से अगर आपके पाँच चार नंबर और भी कम आ रहे हैं तो निश्चित तौर पर फिजिकल में आपको बुला लिया जाएगा। कई अभ्यर्थी बोलेंगे कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता, मेरे तो अस्सी पिचासी नब्बे रहेगी, तो उनसे अभ्यर्थियों से आप उस टाइम पूछेगा जब उनकी आंसर की आ जाएगी, तो उनसे पूछना है कि हमारे आपके कितने नंबर आ रहे हैं और आप अपने नंबर बताना कि मेरे इतने नंबर ही आ रहे थे और मैंने यही नंबर बताए थे। वही बात करें ओबीसी की, तो दोस्तों ओबीसी लगभग सत्तावन से लेकर बासठ के बीच आपके नंबर है, मैक्सिमम बता रहे हैं, ये क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं, इतने ठीक हो रहे हैं तो आप निश्चित तौर पर फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि अभी नॉर्मलाइजेशन होना भी बाकी है। वही एससी की दोस्तों बात करते हैं तो एससी में अगर आपके लगभग यहाँ बावन से लेकर है यहाँ पचपन के लगभग अगर क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं, वही एसटी की बात करें तो लगभग आपके हैं या 50 से लेकर बावन के बीच क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं, ews के भी लगभग आपकी इतनी ही है वो cut off रह सकती है। फीमेल की हम बात कर लेते हैं तो फीमेल की उत्तर भारत की राजस्थान उत्तर प्रदेश को छोड़ दें तो हरियाणा को छोड़ दें तो इन तीनों राज्यों के अलावा आपकी cut off काफ़ी कम रहने वाली है, क्योंकि फीमेल जो अभ्यर्थी होते हैं तो एक तो एग्ज़ाम कम देती हैं, उसके बाद में अगर बात करें तो उनकी cut off हमेशा कम रहती है। तो अगर आपके यहाँ 50 से 55 मैक्सिमम सही हो रहे हैं, ये हम आपको मैक्सिमम एक एवरेज safe score बता रहे हैं, इसे अगर आपके नीचे भी है कई राज्यों में तो निश्चित तौर पर आपको फिजिकल के लिए क्वालिफाई है वो कर दिया जाएगा। तो चिंता करने की जरूरत नहीं है, इतने नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो आज से फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। वैकेंसी काफ़ी कम है, परंतु इस बार नेगेटिव मार्किंग और आपकी जो पेपर का लेवल था उसके अकॉर्डिंगली दोस्तों आपको निश्चित तौर पर यहाँ नौकरी है इस बार मिलने की पूरी उम्मीद है। आंसर की की बात करें तो ज़्यादा समय आंसर की में आपको नहीं लगेगा, आपका आंसर की जल्द से जल्द आ जाएगा। कई अभ्यर्थी इस चीज़ को लेकर डर रहे हैं कि सर मेरे नंबर तो इतने हैं, परंतु एक चीज़ हम आपको बता दें, आपको दूसरे राज्यों के अभ्यर्थियों के कितने नंबर आ रहे हैं या आपके पास के जो आपके दोस्त हैं उनके कितने नंबर आ रहे हैं, वो चीज़ आपको नहीं सोचनी है कि आपका जो आपका दोस्त है वो कौन सी कैटेगरी का है, उस वो अपनी कैटेगरी की वैकेंसी खाएगा और आप अपनी वैकेंसी जो आप, आपकी कैटेगरी की वैकेंसी है उस पर आपको नौकरी मिलने वाली है। आपके राज्य की सीट, आपकी कैटेगरी की सीट और मेल और फीमेल की सीट आपकी अलग अलग है, उसके अकॉर्डिंगली ही आपकी cut off रहेगी। दूसरे एग्जाम से आप है कंपेयर मत कीजिएगा। कई अभ्यर्थी दिल्ली पुलिस से आप कंपेयर कर रहे हैं कि उनकी आपकी cut off कम गई थी या ज़्यादा गई थी, तो वो ऑल इंडिया वैकेंसी थी, ना कि आपकी state wise थी। इसमें state wise वैकेंसी है और अलग अलग आपकी वैकेंसी है, तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। कमेंट करके आप जरूर बता दीजिएगा कि आपके कितने नंबर आ सकते हैं। साथ ही cut off देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर आप क्लिक कीजिए और जाइए और अपनी cut off है वो दोस्तों देख लीजिए। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।